तो देखिए फ्रेंग्स आज हम कंजेक्शन के बारे में देखेंगे कंजेक्शन क्या होते हैं और कैसे इनसे इनसे रिलेटेट क्यूशन एक्जाम के अंदर आते हैं देखिए हमें पता है कंजेक्शन क्या होते हैं या तो वह दो वाइड को जोनने काम करते हैं सबसे पहले नोर के बढ़े में सबसे पहले हम आयधर और नोर के बारे में देखते हैं कैसे इनको यूज करते हैं ऐनको तया से इनको नहीं हुझ करते हैं क्योंगे कर्या हैं some combatdhat independenceelTheAll. यो आईधर और प्रावर को हुआ, सबसे पहले हम आईधर और की बात करते हं, तो देखे झापल से बेटे तरीके समझते हैं। जाने से पहले आपको चीज यहाद रखिएगा। इसके रखे हैं उसके लावब है जाद रखिएगा कि आइधर और के अंदर आइधर और में कर सकते के इसकी का सकते की कि अनुसार ही क्या होगा इसको यहां देखिएगा उसकी कि उसकी सब्तीसिन की अनुसार ही उसकी पॉभवव होगा किसका यूज होगा आइदर का यूज होगा यानि और के बाद जो भी सब्जेक्ट आएगा उसके अनुसार हम किसा पर लोग रहेंगा आइदर के यूज करेंगे और ये बात ये भी आ रखेगा कि जैसे एक्जाम्पल समझने बढ़ देखें देखें आइदर दे और आई एम आइदर के बाद और के बाद और के बाद आई के साथ हम एम का यूज करेंगे क्योंकि देखें यूजिली क्या होता है जो और के पास जो सब्जेक्ट होगा ना यानि और जो कंजेक्शन है इसके पास जो सब्जेक्ट होगा ना उसी को मैं सब्जेक्ट समझेंगे उसी के में इसके इनुसार की जो और आई के बाद itself का जो भी सब्जोनत होगा जो भी वयब होगा उसी के इनुसार की आएगा सब्जक्त होगा है आएगा लिकी ए आएखिये कि आईदर के बाद क्या रहा है तो बिलुकूर, मैं इसमें क्या दाएगा सब्सक्राइगा, अगला अगला इश्मार देखिया यानि, आइदर के बाद भी क्यान सही? नाउन आना चीही ही, लेकिन यहापर क्या रहा है, पर नाउन आ रहा है, तो यह sentence क्या होगा? रों होगा, हम इसको यहाँ से अटायर का करेंगे, यहाँ करेंगा है, यानि पोईश्णी क्या होगी, यह होगी, एजिक सेंदर क्या होगा पास्ते हैं आपने तो आपने नाव के बाद कर देखिंग लिए उसलिए और के बाद अगर नावन है अजिक्टिव होने शहीं हो जहीं लेकर यहां पर क्या है और के बाद noun आरा हुआ यहां पर noun आरा है इसलिए हम कहा रहे है अधर ही condition change करेंगे और यहां पर क्या है meet क्या है noun तो meet के बाद मिट के पहले इसको रख दिया हमने यहां पर देखिए फिरेर और का उंज हुआ है इसमें तो क्वोई कि हमें को है जरह इसमें कुछ दिकत नहीं है कि हमें सबको पता है और कि एजर के बाद और दौर आएगा लेगा लेगन जो बासिए भी पोसे टेशी एज़र आरी एरु है है जकल तो अछिरह बूइ यानि खरीदना है मतलो मिच यह वर्ब होगी क्या है यह वर्ब तो sentence wrong हो गया sentence wrong हो गया एक्जेक sentence क्या होगा देखे sentence होगा की current current will बूइ अच्छा हमें कैसे पर चला कि यह वर्ब है विल की साथ हमें से क्या तो मुख्यों की first form आती है तो यह वर्ब बूइ क्या रहा है मुख्यों की first form अकाम कर रहा है इसलिए क्या वर्ब है अब देखे sentence सही कैसे होगा current will be either a car by यह sentence होगा अच्छा होगा यानि हमने अच्छा के पर लिख दिया सब क्या आइससे बार में देखते हैं का रहा हूं